आज हम बात करेंगे पैरों की जो उंगलियों में एक बहुत ही ज़्यादा कॉमनली जो प्रॉब्लम देखने को मिलती है और ख़ास तौर से पैर के जो अंगूठे होते हैं, अंगूठे के जो नाखून में नाखून में एक बहुत ज़्यादा कॉमनली देखने को मिलता है ये समस्या। इसका नाम होता है ingrown toenail. Ingrown toenail जैसा कि आप नाम से समझ सकते हैं कि जब आपके जो नाखून होते हैं जो कि यूजुअली आगे की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन जब ये जो नाखून होते हैं वो जो साइड में बढ़ना शुरू हो जाते हैं और उसकी वजह से जब ये साइड की जो स्किन होती है आपके अंगूठे की, जो पैर के अंगूठे की जो स्किन होती है उसमें गड़ना शुरू हो जाते हैं और उसकी वजह से आपके जो नाखून होते हैं वो नाखून वहाँ पे जब गड़ते हैं तो वहाँ पर आपको काफ़ी दर्द होता है, वहाँ पे आपको रेडनेस आ जाती है, वहाँ पर आपको इन्फेक्शन हो जाता है, वहाँ पे पस फॉर्मेशन हो जाता है और आपको चलने फिरने में परेशानी आती है, आपको खड़े रहने में परेशानी आती है, आपको इतना दर्द होता है। इसी कंडीशन को बोलते हैं ingrown toenail. आज के इस वीडियो में बात करेंगे इसी ingrown toenail के बारे में कि आखिर ये किस वजह से होता है, क्या कारण होते हैं, इसके मैनेजमेंट के बारे में हम बात करेंगे, इसको कैसे मैनेज किया जा सकता है। उसके साथ साथ ही हम बात करेंगे इसके homoeopathy ट्रीटमेंट के बारे में, क्योंकि इस तरह की जो कंडीशन होती है उसमें homoeopathy काफ़ी अच्छे रिजल्ट देती है। homoeopathy द्वारा आप अपने इस तरह के जो इसमें इन्फेक्शन हो जाता है उसको भी दूर करने में आपको काफ़ी हेल्प मिलती है। मैं जोधपुर से Dr. Kuldeep Jangid, homeopathy consultant, एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हैं, आपको समझ में आ गया होगा कि ingrown toenail कैसा होता है। अगर आपके साथ में प्रॉब्लम आ रही है तो आप उसको और अच्छे से समझ सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके कारण की कि ऐसे कौन सी वजह होती है, किस वजह से ऐसा होता है, कारण क्या होते हैं। Ingrown toenail जो होता है वो वैसे तो किसी में भी हो सकता है, पुरुषों में, महिलाओं में, किसी में भी हो सकता है, बट जो एज होती है, एज के साथ यानी बुजुर्गों में थोड़ा सा इसके चांसेस जो होते हैं वो थोड़े से बढ़ जाते हैं और जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं उसमें थोड़े से इसकी रिस्क जो होती है वो ज़्यादा देखने को मिलती है। इसके साथ साथ ही जो, जिन लोगों में थोड़ा सा हाइजीन का ध्यान नहीं रखते हैं, उनके पैरों में बहुत ज़्यादा जिनको पसीना होता है, उन लोगों में इसकी ज़्यादा इसकी संभावनाएँ होती है। और उसके साथ साथ ही अगर आपके जो नाखूनों का जो शेप है वो शेप अगर सही नहीं है, नाखून जो है थोड़े से इरेगुलर हैं, मोटे हैं, तो वहाँ पर ये जो इस तरह की समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है। इसके साथ साथ ही अगर आप नाखून जब काटते हैं तो नाखून को अगर प्रॉपरली नहीं कट करते हैं और उसकी वजह से अगर उनका जो साइड में अगर कुछ तीखा तीखा सा अगर उसका पार्ट कुछ रह गया है तो वह जो होता है वह धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो जाता है और आपके जो पास की जो स्किन होती है उसमें गड़ना शुरू हो जाता है और उसकी वजह से यह ingrown toenail की जो समस्या है वो देखने को मिलती है। यह इसका एक बड़ा कारण माना जा सकता है। इसके साथ साथ ही अगर आप कुछ ऐसे स्पोर्ट्स में हैं, जैसे आपको फुटबॉल में है जहाँ पर आपको किक लगानी पड़ती है, जहाँ पर आपको जो नाखून होते हैं नाखूनों पे कभी-कभी आप बार-बार चोट लगती है, कभी आपके अंगूठे पे कोई आपका मान लीजिए कोई सामान गिर गया है, कोई ऐसी चीज़ गिर गई है जिसकी वजह से आपके नाखून को चोट पहुंची है पैर के अंगूठों में, तो उस वजह से भी ये जो ingrown toenail जो है उसकी शिकायत हो सकती है। इसके अलावा अगर आपके जूतों का जो शेप है, जूतों का शेप सही नहीं है, जूते की जो संरचना है वो सही नहीं है, उसके कारण भी आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है। इसके साथ ही अगर परिवार में है तो भी ऐसा माना जा सकता है कि कुछ इसमें आपको रिस्क जो होती है वो बढ़ जाती है। ये इसके कुछ मेजर कॉज होते हैं, मुख्य कारण होते हैं ingrown toenail होने के। अब बात करते हैं इसके लक्षण की, आप कैसे पहचानेंगे। तो जैसा मैंने आपको इंट्रोडक्शन में ही बता दिया था जब कभी भी आप देखते हैं कि आपके जो नाखून है, नाखून धीरे धीरे वो मोटे हो रहे हैं, साइड में जो स्किन होती है नाखूनों की, उस नाखून की जो साइड की स्किन है उसके अंदर वो धीरे धीरे गड़ रहे हैं। वहाँ पर वहाँ पर जो साइड की जो स्किन है, स्किन के अंदर काफ़ी रेडनेस आ गई है, काफ़ी स्वेलिंग आ गई है। कभी कभी वहाँ से आपको ऐसा दिखता है कि वहाँ से कुछ ब्लड सा जो है वो डिस्चार्ज हो रहा है। इसके अलावा जब इन्फेक्शन बढ़ जाता है तब वहाँ पे आपको रूटीन में ही आपको वहाँ पे पेन होना शुरू हो जाता है, या फिर आप चलते फिरते हैं या दबाव आता है तो उस समय में आपको वहाँ पर दबाने पर भी आपको वहाँ पे पेन हो सकता है। इसके साथ साथ ही वहाँ पर आपको जब ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है तो वहाँ पे ब्लड के साथ में पस डिस्चार्ज भी हो सकता है। वहाँ पर आपको देखेंगे कि साइड में रेडनेस के साथ साथ कभी कभी पीलापन भी देखने को मिल सकता है, जो कि इंडिकेट करता है कि वहाँ पे पस फॉर्मेशन हो गया है, दबाने पर वहाँ पे पस भी निकलती है। यह इसके कुछ कॉमन सिम्टम्स है जो कि देखने को मिलते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि आपको कहीं ingrown toenail की शिकायत तो नहीं हो रही है। अब बात करते हैं इसके मैनेजमेंट पार्ट की। तो जब कभी भी आपके साथ में ऐसी समस्या आती है तो कुछ बातों का एक तो ध्यान रखना चाहिए। आप एक तो अपने जूते जो होते हैं, जूते प्रॉपरली पहने, आप अच्छे जूते पहने, वहाँ पर आपको ज़्यादा टाइट नहीं हो इसका भी ध्यान रखें। इसके साथ साथ ही अगर आपको इंजरी का खतरा है, ऐसे किसी कामकाज में है, ऐसे किसी स्पोर्ट्स में है, तो ख़ास तौर से अपने नाखूनों का ध्यान रखें। इसके अलावा आप अपने पैरों को थोड़ा सा सूखा रखें। इसके साथ साथ में अगर आपको वहाँ पर इन्फेक्शन हो गया है तो और वहाँ पे उसके साथ साथ आपको दर्द होता है तो आपको हल्का सा गुनगुना पानी लेकर गुनगुने पानी में अपने 10 से 15 मिनट तक अपने नाखूनों की जो पैरों के अंगूठे होते हैं, पैरों के अंगूठे की जिसमें इन्फेक्शन हो गया उसकी थोड़ी सी सिकाई करें और उसके साथ साथ वापस अपने पैरों को अच्छे से सूखा लें, उसको तौलिए से पोंछ लें। इस तरह से अपने पैरों को साथ साथ ही आपको सूखा भी रखना है, इसका भी ध्यान रखना है। यह इसके कुछ मैनेजमेंट पार्ट होता है, इसको आपको जिसके द्वारा आप इसको रख रखाव का आपको ध्यान रखना होता है। इसके साथ साथ ही कुछ मेडिसिन होती है, कुछ homoeopathy मेडिसिन होती है जो कि वहाँ पर जो इस तरह से इन्फेक्शन हो जाता है उसको ठीक करने में काफ़ी हेल्प करती है। ingrown toenail के लिए काफ़ी जानी मानी मेडिसिन होती है जो कि इसमें अच्छे रिजल्ट देती है। अगर यहाँ पे मैं कुछ खास दवाइयों की मैं बात करूँ तो इसमें जो सबसे पहली और जो इसकी खास दवा, स्पेसिफिक दवा है वो है हिपरसल्फ 200। हिपरसल्फ 200 इसकी एक खास दवा है। इसको तीन बूंद डायरेक्ट जी पर दिन में एक बार आपको लेना होता है, यानी मॉर्निंग में लेना होता है। उसके बाद में जो दूसरी मेडिसिन है वो है सैलेशिया 200। यह जो मेडिसिन है यह भी इसकी एक खास दवा, एक विशेष दवा। इसको मैं अपने पेशेंट को तीन बूंद डायरेक्ट जी पर दिन में एक बार देता हूँ, इवनिंग में उनको लेने के लिए मैं कहता हूँ। और उसके बाद में जो एक और मेडिसिन है वो है इस तरह की कंडीशन जहाँ पर इन्फेक्शन हो गया वहाँ पर मेरिस्टिका सैब बहुत अच्छा काम करती है। मेरिस्टिका सैब थर्टी इसकी एक खास दवा होती है, वो भी मैं अपने पेशेंट को तीन तीन बूंद डायरेक्ट जी पर दिन में तीन बार लेने के लिए देता हूँ। इसके बाद में अगर वहाँ पे इन्फेक्शन हो गया, पस फॉर्मेशन हो गया है, तो वहाँ पर एक मैं कैलेंडुला जो मदर टिंचर होता है उसको पानी में डालकर, यानी गुनगुने पानी में डालकर उसमें सिकाई करने के लिए मैं सजेस्ट करता हूँ, तो उसमें काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं, इन्फेक्शन को ख़त्म करने में काफ़ी हेल्प करती है। इसके अलावा और भी बहुत सारी मेडिसिन होती है जो कि पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग काम में ली जाती है, तो वहाँ पर बेहतर रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। यदि आपके साथ में भी ऐसी समस्या आ रही है तो मैं आपको सजेशन दूंगा एक बार आप homoeopathy जरूर लें। आप चाहें तो मुझसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, मैंने अपना कॉन्टैक्ट डिटेल दे रखा है। मैं उम्मीद करता हूँ आज मैंने आपके साथ में जो भी जानकारी शेयर की आपको पसंद आई है और आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। Thank you.